नमस्कार, PLANET TO SOUL ASTROLOGY में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। यह वीडियो राहु के उपाय के बारे में है। मैंने अंग्रेज़ी में यह वीडियो ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया है और काफ़ी लोगों के मुझे मेल और मैसेजेस आए कि आप हिंदी में भी यह वीडियो बनाइए। तो यह वीडियो के जो राहु की रेमेडी है, राहु का उपाय के बारे में है। तो बेसिकली आप सभी को पता है कि राहु यह मा, मायावी प्लैनेट है, राहु यह मायावी ग्रह है और राहु जहाँ पर भी कुंडली में बैठ जाता है उस भाव के प्रति माया का उत्पत्ति करता है, उस भाव के प्रति माया जागृत कर देता है। से फॉर एग्जाम्पल अगर दूसरे भाव में अगर धन स्थान में या तो कुटुंब स्थान में आपका अगर राहु आ गया तो वह कुटुंब के सुख के लिए ज़्यादा से ज़्यादा माया की उत्पत्ति करता है। उस उससे शायद अगर राहु अच्छी स्थिति में नहीं है, अगर वो सूर्य के साथ बैठ गया है तो कुटुंब के सुख के लिए यह व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशानियां झेलनी पड़ती है। और धन स्थान में राहु होने होने से धन की कमी इस व्यक्ति को कभी नहीं आएगी जीवन में, यह भी हम बोल सकते हैं, क्योंकि राहु एक ऐसा ग्रह है कि जो जहाँ बैठता है वहाँ की माया उत्पन्न करने के बावजूद वह उस व्यक्ति को सब कुछ उस बारे में देता है, परंतु व्यक्ति को उसके लिए समाधान नहीं देता है। यह वारो, यह राहु की विशेषता है। तो दोस्तों, हम आज राहु के खास उपाय के बारे में बात करने वाले हैं। जिन लोगों की राहु की महादशा चल रही है, जिन लोगों की अंतर्दशा, प्रति अंतर्दशा या तो फिर त्रिक स्थानों में राहु बैठा है जिनके, या तो फिर अभी जो मिथुन राशि और केतु जो कि धनु राशि में उसका भ्रमण होने वाला है मार्च महीने में, वह जो ट्रांजिट होने वाला है, उन उसके लिए भी यह मैं उपाय आप सभी को बता रही हूँ। अगर आपका कोई राहु के साथ कनेक्टिविटी यानी कि दशा, अंतर्दशा या तो किसी प्रकार का त्रिक स्थान का कनेक्टिविटी ना हो, कहीं भी राहु कुंडली में बैठा हो, फिर भी आप यह एक यूनिवर्सल उपाय के तौर पर जो सभी के लिए लागू होती है, आप यह उपाय कर सकते हो। तो और यह मैं उपाय बताने से पहले यह बता देती हूँ कि यह जिनकी कुंडली में राहु शुक्र या तो शुक्र केतु, राहु शनि या तो फिर शनि केतु और राहु के साथ सूर्य या तो फिर राहु के साथ मंगल बैठ गया है, राहु के साथ कई ग्रह अलग अलग ग्रह या एक साथ कई ग्रह बैठ गए हैं, तो वो सभी के लिए यह जो उपाय मैं बता रही हूँ वो बहुत कारागार सिद्ध होने वाला है। तो दोस्तों, आपने क्या करना है कि नींबू ले लेना है, जो पीले रंग के नींबू मार्केट में इजीली अवेलेबल है, हम सभी लोग उसका रोज़ मरज़ की चीज़ों में उसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ जो आप नींबू ले आओगे तो वह नींबू को आपको बीच से काटना है तो उसके दो भाग हो जाएंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, यह नींबू का पूरा रस निकाल देना है एक कटोरी में और वो आप घर के खाने में, किचन में उसका इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद जो पूरा हुआ निचोड़ा हुआ नींबू जो बच जाता है, आपने क्या करने हैं, थोड़े से बड़े नींबू भी खरीदी करने हैं। तो वो जो नींबू निकालने के बाद जो वो जो पूरा नींबू का रस निकलने के बाद जो बच जाता है हिस्सा नींबू का, उसको आपने उल्टा कर देना है, ठीक है। जैसे आ, हम लोग आ, कोई भी चीज़ उल्टी कर देते हैं तो आपने क्या करना है कि आ, वो जो नींबू का पीला रंग का हिस्सा है वो अंदर की तरफ आ जाएगा और जो अंदर वाला हिस्सा है वो बाहर की तरफ चला जाएगा। यानी कि नींबू के जो छोटे छोटे ये छोटे छोटे <coughs> उसके क्या बोलते हैं हेयर्स रहते हैं, वो सब आप उसके निकाल दीजिए उसमें से और अंदर की तरफ जो पीला हिस्सा है उसमें आपने थोड़े से काले तिल डालने हैं। उसके बाद सच्चे गाय के घी का दीपक आपने जो कॉटन का जो रुई की बा, बाती आप बना लीजिए, खड़ी बाती बना लीजिए या तो आड़ी बाती बना दीजिए, जैसे भी आपने बनाना है बना लीजिए। और यह बत्ती आपने जलानी है हर बुधवार को शाम को सात से आठ के बीच में। और बत्ती जलाने के बाद आपने मंत्र चैंट करना है, ओम राम राहवे नमः, ओम राहवे नमः, ओम केतवे नमः, या तो आपका जो भी इष्ट मंत्र है, आप शुक्र का मंत्र भी जाप कर सकते हैं जिस किसी के कुंडली में शुक्र अफ्लिक्टेड है इस राहु के कारण या तो केतु के कारण, क्योंकि नींबू को केतु का भी स्वरूप माना गया है। और आपने देखा होगा कि कई जगहों पर देवी माँ को नींबू की माला भी चढ़ाई जाती है। तो इसीलिए नींबू में नकारात्मक ऊर्जा खींचने की बहुत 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 ज़्यादा ताकत होती है। इसी इसका पीछे का लॉजिक यही है कि हम हमारे जो राहु की नकारात्मकता है हमारे जीवन में, क्योंकि राहु कलयुग का कारक है, तो बस ये नकारात्मकता को हटाने के लिए ही हम ये उपाय कर रहे हैं जो हमें काफ़ी कारागिर सिद्ध होता है। यह बाती जलाते समय आप मंत्र चयन करें, एक साथ दो बाती जला दीजिए तो पूरा नींबू खत्म हो जाएगा। और जलाने के बाद आपने क्या करना है कि इसको आप डिस्पोज कर दीजिए, जो नींबू यूज़ हो गए हैं उसको आप डिस्पोज कर दीजिए। और और एक मैं आपको यहाँ पर रेमेडी बताना चाहती हूँ राहु के लिए भी और घर में सकारात्मक ऊर्जा लाने के लिए भी, जिन्हें घर में थोड़ा स्ट्रेसफुल कंडीशन लगती है या तो ऐसा लगता है कि थोड़ी घबराहट हो रही है या तो एंग्जाइटी बढ़ रही है, परिवार में कलह हो रहा है या तो परिवार में सुख शांति के लिए अगर इस ऐसा कुछ भी नहीं है, आपने क्या करना है, एक नॉर्मल जो नारियल मिलता है दुकान में, बनिए के दुकान में, आप एक नारियल खरीद लीजिए या तो नारियल घर पे भी होगा। और उसका उस पर आपने क्या करना है कि उस पर थोड़े से चावल रख देने। आपने नारियल टेढ़ा करके एक थाली में रख देना है, उस पर थोड़े चावल रखिए, उस पर एक छोटी सी कपूर जो कैम्फर बोलते हैं, कपूर की एक छोटी सी गोली या तो पिल जिसको बोलते हैं, एक ही पिल उस पर रख दीजिए और कपूर को जला लेना है। और ये कपूर जलाते वक्त आप प्रार्थना करिए कि जो भी नकारात्मक ऊर्जा है वो पूरी घर से चली जाए। यहाँ मैं एक और एडिशन करना चाहूँगी कि जब आप ये कपूर जलाओगे उसके पहले आपने क्या करना है कि इस नारियल को घर के हर कोने से घुमा देना है। यानी कि आप घर का जो आ, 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 पूरी तरह से लास्ट हिस्सा है, जो अंत का हिस्सा है घर का, कोई बेडरूम आता है या तो आपका को जो भी हिस्सा घर का आता है, वहाँ के कोनों से हर एक डायरेक्शन से उसको स्टार्ट करके आप मेन दरवाजे पर, दरवाजे के पास आ जाइए या तो हॉल में आ जाइए पूरा नारियल घुमा के, और उसके बाद आप ये कैम्फर का रेमेडी कर सकते हो। नारियल को भी अमृत तुल्य माना गया है, इसे कल्प फल भी कहा गया है। तो यह यह जो है वहाँ हमारे शास्त्रों में भी इसका उल्लेख है कि इसमें नकारात्मकता खींच लेने की ताकत होती है। तो इससे क्या होगा कि जो राहु केतु का जो प्रभाव है वो अच्छा प्रभाव हम पर होगा, हमें आसानी मिलेगी, हमारी चीज़ें आसानी से हो सकती है। देखो हम आशा तो कर ही सकते हैं और यह उपाय में कोई बहुत ज़्यादा खर्चा या तो ऐसा नहीं है कि इससे कोई गलत साइड इफ़ेक्ट्स होने वाले, ऐसा कुछ नहीं। अच्छा, जो नारियल आप जो इसमें यूज़ कर रहे हो वो नारियल आप दूसरे दिन मंदिर में इसका चढ़ावा कर सकते हो। नारियल की रेमेडी आपने हर शनिवार या तो हर बुधवार को सेम समय पर रात को पाँच से सॉरी सात से आठ के बीच में ही करनी है। तो मैं सभी के लिए मंगल कामना करती हूँ कि आप सभी को इस उपाय से काफ़ी लाभ हो और मुझे इसके बारे में ज़रूर बताइए और सबका मंगल हो। धन्यवाद।